बरप को पानी बनने में थोड़ा वक्त लगता है डुबा हुआ सूरज को फिर से उगने में थोड़ा वक्त लगता है तू थोड़ा और मेहनत कर थोड़ा और जोर लगा तेरी जंग पड़ी हुई किसमत की दरवाजय को खोलने में थोड़ा वक्त लगता है नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त सुभंकर, सुभंगेलवियन यूटूब चनल में आप सबका स्वागत करता हूं, दोस्त नेट्वर मार्केटिंग में जब भी कोई इनसान कदम रखे तो उसको इस क्लास का बारे में जनकरी रखना बहुत जरूरी है अगर आप ने डिस्टिब्यूटर है तो आपके लिए क्लास तो बहुत जरूरी हो जाता है और अगर आप पुरने डिस्टिब्यूटर है तो भी आपको ये क्लास जनकरी लेना बहुत जरूरी है क्योंकि आपको दूसरे को बताना होता है दो बालू सिमेंट यह सब उसका रॉमेट्रियल है उसी तरह का दोस्तों अगर हम लोग निट वर्क बिल्ड करेंगे तो हमारा रॉमेट्रियल है लोग और लोगों के बारे में समझना और जानना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है तो दोस्त जब भी आप नेट वर मर्केटिंग ब कोई भी बिजनेस हो जब आप इसको इसको इस्पेंड करने जाएंगे दोस्त आपको तीन तरह का लोग मिलेगा पहला टाइप का लोग होगा वो होगा खामोखा दूसरा टाइप का लोग होगा जो की सलाकार होगा और तिसरा टाइप का लोग होगा जो है डायरेक्ट खमोका किसे कहते है जो तील को तालब रहा सकता है उसी को खमोका कहते है जैसे कि उसके पास ग्यान भी नहीं है और जनकारी भी नहीं है लेकिन उसको लगता है कि उसको सब कुछ पता है जैसे कि आपको कुछ लोग ऐसे भी मिलेंगे जो कभी दिल्ली नहीं गया है लेकिन दि Network marketing के बारे में सब कुछ जानता है तो दोस्त ऐसे लोगों से बच करेए और इसे लोगों से दूर रही है दूसरा नबर जो लोग मिलेगा वह सलाकार जो कि किसी और का सला लिये बिना वो दुनिया में कुछ भी नहीं कर सकता खुछ ऐसे लोग भी रहेगा जो कि आपने बीबी से डिपेंड है कोई है जो आपने पिता माता से डिपेंड है कोई अपने बाबा से कोई आपने भाई से कोई आपने जीजा से तो जो कि उन लोगों से साला जब तक नहीं लेगा तब तक कुछ नहीं कर सकता तो दोस्त इस तरह का लोगों से कैसे डिल करेंगे म चोटा साब लोगों को टेक्निक बता देता हूं दोस्त वालेना बहुत अच्छी बात है लेकिन सहा किस से ले रहे हैं यह जनकरी लेना बहुत जूरी है दोस्त अगर आपको किसी जगा पे कोई चोट लग गया हो या फिर आपका कोई बीमारी हो गया है तो आप क्या कभी जाके पुछेंगे या फिर रिक्स्ता वाले से जाके पुछेंगे नहीं न आप किससे जाके पुछेंगे आप डायरेक्ट जाके पुछेंगे किसी डॉक्टर से तो दोस्त सला उसी से लिया जाता है जिसको उसके बारे में जनकारी हो तो दोस्त जब आप नेटवर मार्के ट्रेटिंग में सबल हो चुके हैं वैसे लोगों से और आप अगर किसी और से सला लेंगे तो आपको गढ़े में घिरा देगा जैसे कि दोस्त महाभारत के टाइम में दो सलाकार था एक था सुकुनी एक था स्रीकृष्णा स्रीकृष्णा से सला लिया अर्जुन जो कि 100 इस तरह का लोग मिलेगा हो है इस तरह का लोग नीट्रल होते हैं इन लोग को कोई भी चीज बता दीजे वह हमेशा एक कदम आगे रहने के लिए आगे बढ़ाने के लिए त्यार रहते हैं और यह वही लोग होते हैं जो कि positive mentality का होते हैं जो कि कुछ अलग करना चाहते हैं आपको जब इस business को spend करने निकलेंगे तो आपको ही मिलेगा इस तरह का लोग जो कि आपका कही गए बातों को सुनेगा और आपके साथ काम भी करेगा सफल भी बनेगा तो दोस्त जब network marketing करने आप आगे बढ़ेंगे तो फिर इस तीन तरह का लोगों से आपको सामना करना प झाल झाल